नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में आज से और महंगी होगी बियर शराब। Jharkhand में शराब और बियर शनिवार से और महंगी होगी। उत्पाद विभाग ने 1 अक्टूबर से शराब की कीमतों में दस रुपये से लेकर चालीस रुपये तक की बढ़ोतरी का निर्णय लिया है। यह निर्णय सभी ब्रांड पर लागू नहीं होंगे। जो स्थानीय ब्रांड हैं उनकी कीमतों में बढ़ोतरी होगी। अब एक सौ साठ रुपये की बियर एक सौ नब्बे रुपये में मिलेंगी। वहीं केन बियर भी एक सौ तीस रुपये से एक सौ पचास रुपये में मिलेंगी। छोटे ब्रांड की कीमतों में भी शनिवार से उछाल रहेगा। शराब की कीमतों में वृद्धि संबंधित आदेश उत्पाद आयुक्त ने शुक्रवार को जारी किया है। यह आदेश राज्य के दोनों थोक लाइसेंसधारी Messrs Dishita ventures private limited व Messrs Om Sai beverage private limited को दिया गया है। उन्होंने नए एमआरपी की ब्रांडवार विवरणी भी दे दी गई है और कहा गया है कि इन ब्रांडों की सप्लाई बाटलिंग प्लांट से ही ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम के आधार पर होगी। खूंटी में ऑटो पलटने से सात छात्रा समेत दस घायल। खूंटी कारा मार्ग पर शुक्रवार को बिरहो मोड़ के पास ऑटो के पलटने से सात छात्राओं समेत कुल दस लोग घायल हो गए। बिरहो मोड़ के पास ऑटो पलटने के बाद स्थानीय लोगों ने पुलिस को सूचना देने के साथ सभी घायल छात्राओं और ऑटो पर सवार अन्य तीन लोगों को सदर अस्पताल पहुंचाया। जानकारी के अनुसार छात्राएं लोयोला स्कूल खूंटी से ऑटो पर सवार होकर कर्रा की ओर जा रही थी। ऑटो पर अन्य तीन यात्री भी सवार थे। इसी बीच मॉडर्न स्कूल बिरहो मोड़ के पास सड़क पर अचानक एक बैल दौड़कर ऑटो के सामने आ गया, जिसे बचाने के क्रम में चालक ने नियंत्रण खो दिया। पारा शिक्षक आकलन परीक्षा के लिए 15 दिसंबर तक बढ़ सकती है आवेदन की तिथि। बड़ी संख्या में पारा शिक्षकों के प्रमाण पत्रों का सत्यापन नहीं होने तथा जाति प्रमाण पत्र नहीं बनने से आकलन परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन में परेशानी हो रही है। Jharkhand राज्य प्रशिक्षित सहायक अध्यापक संघ के एक प्रतिनिधिमंडल ने गुरुवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से मिलकर इस ओर ध्यान आकृष्ट कराते हुए 15 दिसंबर तक आवेदन की तिथि बढ़ाने की मांग की। मंत्री ने राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी से विमर्श के बाद इसका आश्वासन पारा शिक्षकों को दिया है। अभी तक लगभग बाईस हजार पारा शिक्षकों के प्रमाण पत्रों का ही सत्यापन हो पाया है। उधर मंत्री जगरनाथ महतो ने आकलन परीक्षा का मॉडल प्रश्न पत्र एवं सिलेबस शीघ्र जारी करने, परीक्षा के अंक, समय एवं शुल्क पर फिर से विचार करने का आश्वासन दिया है। बताया गया है कि पारा शिक्षकों की वार्षिक वृद्धि जनवरी 2023 से ही लागू की जाएगी।
अपहरण में प्रयुक्त इंडिका कार को भी जब्त किया गया है। हालांकि दूसरा अपहरणकर्ता भागने में सफल रहा। कुजू पुलिस द्वारा इसकी सूचना कैमूर पुलिस को दे दी गई है और बच्ची को परिजनों को सौंप दिया गया। बता दें, कैमूर जिला के रामगढ़ निवासी अनिल सिंह की तीन वर्षीय पुत्री गोल्डी कुमारी गुरुवार की सुबह दस बजे रामगढ़ स्थित सरस्वती शिशु मंदिर विद्यालय पढ़ने गई थी। इसी बीच पहले से घात लगाए अपहरणकर्ताओं ने विद्यालय के पास से ही गोल्डी का अपहरण कर लिया था। क्रिकेट मैच के लिए पंद्रह डीएसपी की Ranchi में तैनाती। भारत बनाम दक्षिण अफ्रीका मैच में विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए पंद्रह डीएसपी की प्रतिनियुक्ति Ranchi जिला में की गई है। जैप सात के DSP Rajkumar Mehta, PTC DSP Hiralal Ravi, special branch DSP Kumar Venkateshwar Raman, DSP Sanjay Kumar को Ranchi जिला बल में प्रतिनियुक्त किया गया। सभी की प्रतिनियुक्ति सात से दस अक्टूबर तक Ranchi जिला बल में रहेगी। राज्य पुलिस मुख्यालय के आईजी मानवाधिकार ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। रिम्स नर्सिंग बहाली रिजल्ट जारी। जेएसएससी ने शुक्रवार को रिम्स नर्सिंग बहाली के लिए हुई परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया है। जल्द ही रिम्स को 370 नई नर्सें मिल जाएंगी, जिसके बाद रिम्स में नर्सों की कमी बहुत हद तक दूर हो जाएगी। बता दें कि जुलाई में जेएसएससी ने ए ग्रेड नर्सिंग के लिए परीक्षा का आयोजन किया था। अभ्यर्थियों को अंक पत्र डाउनलोड करने के लिए इकतीस अक्टूबर तक का समय दिया है। कर्मचारी चयन आयोग ने विभिन्न कोटि में अंतिम चयनित अभ्यर्थियों का प्राप्तांक जारी किया है। अनारक्षित वर्ग का न्यूनतम कट ऑफ दो सौ बासठ, ओबीसी कैटेगरी वन श्रेणी का कट ऑफ दो सौ बयालीस, ओबीसी टू का कट ऑफ दो सौ उन्नीस, एससी का कट ऑफ एक सौ चौवन, वहीं एसटी का कट ऑफ दो सौ तीस है। Jharkhand मैट्रिक स्तर संयुक्त प्रतियोगिता के लिए 10 से भरे जाएंगे आवेदन। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की Jharkhand मैट्रिक स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए अब ऑनलाइन आवेदन 10 अक्टूबर से भरे जाएंगे। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि अब 10 नवंबर निर्धारित की गई है। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन शुक्रवार से ही भरे जाने थे, लेकिन तकनीकी कारणों से यह प्रक्रिया शुरू नहीं हो सकी। इसके बाद आयोग ने ऑनलाइन आवेदन की तिथियां बढ़ा दी है। इससे पहले भी ऑनलाइन आवेदन की तिथियां बढ़ाई गई थी। सरजू राय का हेमंत सोरेन रघुवर दास पर ताबड़तोड़ हमला। Jharkhand के पूर्व मंत्री सह निर्दलीय विधायक सरजू राय भ्रष्टाचार विरोधी जनप्रतिनिधि सम्मेलन के बहाने अपनी राजनीतिक ताकत बढ़ाने का प्रयास करेंगे। उन्होंने लोक नायक जयप्रकाश नारायण की जयंती पर 11 अक्टूबर को Ranchi में आयोजित होने वाले इस प्रतिनिधि सम्मेलन के आयोजन की घोषणा की। पुरानी विधानसभा के सामने स्थित गाला बैंक्वेट हॉल में दिन के 11 बजे से यह एक दिवसीय सम्मेलन आरंभ होगा।
सरजू राय के इस प्रयास को Jharkhand में तीसरा राजनीतिक मोर्चा खड़ा करने की तैयारी के तौर पर भी देखा जा सकता है। हालाँकि उन्होंने इसे व्यक्तिगत पहल बताते हुए कहा है कि इस सम्मेलन में जो भी अपनी इच्छा से आना चाहेंगे वे आ सकेंगे। किसी भी सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक संगठन से संबंधित व्यक्ति सम्मेलन में शामिल होने के लिए पंजीयन करा सकते हैं। नेता अफसरों के खास प्रेम प्रकाश को नहीं मिली जमानत। ईडी की विशेष न्यायाधीश पीके शर्मा की अदालत में एक हज़ार करोड़ रुपए से अधिक के माइनिंग घोटाले की राशि को मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपित नेताओं और नौकरशाहों का करीबी प्रेम प्रकाश उर्फ पीपी की जमानत याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता के वकील विक्रांत सिंह ने कहा है कि प्रार्थी मामले में निर्दोष है, उन पर ऐसा कोई आरोप नहीं जिसकी वजह से उसे जेल में रखा जाए। बहस पूरी होने के बाद ईडी के वकील ने मामले में जवाब देने के लिए समय की मांग की, जिसे अदालत ने स्वीकार करते हुए मामले में सुनवाई के लिए 14 अक्टूबर की तिथि निर्धारित की है। प्रेम प्रकाश की ओर से याचिका दाखिल कर जमानत दिए जाने की गुहार लगाई गई है। आईएएस पूजा सिंघल के बारे में नए खुलासे। मनरेगा घोटाला में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान के दौरान गिरफ्तार निलंबित आईएएस पूजा सिंघल के विरुद्ध दाखिल आरोप पत्र में ईडी ने कई अहम जानकारियां कोर्ट को दी है। ईडी ने बताया है कि पूजा सिंघल अपने पति अभिषेक झा के साथ मिलकर अपने सुपर स्पेशलिस्ट पल्स अस्पताल के जरिए काला धन सफेद करती थी। इस अस्पताल के निर्माण व संचालन में करोड़ों के नकदी का इस्तेमाल किया गया है। इस अस्पताल का निर्माण मेसर्स यूनिक कंस्ट्रक्शन कंपनी ने किया था, जिसके संचालक अक्षत कात्याल का भी ईडी ने बयान कलमबद्ध किया था, जिसमें उसने बताया था कि उसने पूजा सिंघल व अभिषेक झा से वर्ष 2020 में निर्माण सामग्री खरीदने और मजदूरों के भुगतान के लिए दो करोड़ रुपए लिए थे। देवघर डीसी ऑफिस में फेक नौकरी, उपायुक्त ने दी चेतावनी। Jharkhand के देवघर जिला में उपायुक्त कार्यालय में सरकारी नौकरी मिल रही है। इसमें कहा जा रहा है कि जिस दिन अपॉइंटमेंट लेटर मिलेगा उसी दिन ज्वाइनिंग भी हो जाएगी। नियुक्ति उपायुक्त कार्यालय में पियून के पोस्ट पर होगी। वेतन तेरह हज़ार आठ सौ रुपये प्रति माह होगी। तीन लोगों की नियुक्ति की बात कही जा रही है। इस वायरल मैसेज पर देवघर के उपायुक्त कार्यालय की ओर से एक ट्वीट आया है। एक फॉरवर्ड मैसेज ट्वीट किया है, जिसमें स्पष्ट किया गया है कि सोशल मीडिया में वायरल हो रहा यह पूरी तरह से फेक है। इस पर कोई भी व्यक्ति यकीन न करे। अगर आपके पास ऐसा कोई मैसेज आता है तो उसकी सूचना पुलिस और प्रशासन को दे।
कांग्रेस अध्यक्ष के लिए चुनाव लड़ेंगे के एन त्रिपाठी। Jharkhand के पूर्व मंत्री व डाल्टनगंज विधानसभा क्षेत्र से विधायक रह चुके के एन त्रिपाठी ने कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए नामांकन दाखिल किया है। शुक्रवार को उन्होंने दिल्ली स्थित कांग्रेस मुख्यालय में नामांकन पत्र भरा। श्री त्रिपाठी ने गुरुवार को नॉमिनेशन को लेकर पर्चा खरीदा था। पलामू जिले के मेदिनीनगर स्थित रेडमा के रहने वाले श्री त्रिपाठी किसान परिवार से ताल्लुक रखते हैं। राजनीतिक में कदम रखने से पहले वे एयरफोर्स में थे। के एन त्रिपाठी पूरा नाम कृष्णानंद त्रिपाठी है। पलामू जिले के मेदिनीनगर के रेडमा के रहने वाले एयरफोर्स की नौकरी छोड़ 2005 में राजनीतिक में कदम रखा। Palamu civil surgeon John F Kennedy पचास हजार रुपये घूस लेते अरेस्ट। पलामू के civil surgeon doctor John F Kennedy को पचास हजार रुपये घूस लेते हुए एसीबी की टीम ने शुक्रवार को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी के बाद उनका मेडिकल चेकअप किया गया। मेडिकल चेकअप के बाद civil surgeon John F Kennedy को जेल भेज दिया गया। गोल्डन कुमार ने इनके खिलाफ एसीबी से शिकायत की थी कि बिल पर साइन करने के एवज में एक लाख रुपए रिश्वत की मांग की जा रही है। इस संबंध में एसीबी ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर कहा है कि न्यू एरिया और औरंगाबाद के रहने वाले गोल्डन कुमार के द्वारा पलामू के सिविल सर्जन के बारे में शिकायत की गई थी। लोहरदगा में पीएलएफआई उग्रवादी संगठन का सरगना गिरफ्तार। Jharkhand के लोहरदगा जिले के बगड़ू थाना पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने पीएलएफआई उग्रवादी संगठन का स्थानीय गिरोह के सरगना को धर दबोचा है। उग्रवादी के पास से लेवी मांगने में प्रयुक्त किए गए मोबाइल फोन सहित कई सामान को बरामद किया गया। पूछताछ में उग्रवादी ने पुलिस को कई अहम जानकारी भी दी है। हालाँकि पुलिस की ओर से अब तक कोई भी आधिकारिक बयान जारी नहीं किया गया। पुलिस उग्रवादी की गिरफ्तारी को लेकर प्रेस वार्ता कर सकती है। आईआरबी जवान का मुनीलाल शमशान घाट में अंतिम संस्कार। नगर थाना क्षेत्र के पुरानी साहेबगंज के रहने वाले स्वर्गीय अर्जुन चौधरी का छोटा बेटा सुशील चौधरी का पार्थिव शरीर शुक्रवार की सुबह करीब पाँच बजे घर पहुँचा। उसकी एक झलक पाने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। स्वजनों की चीख पुकार सुनकर वहाँ मौजूद हर व्यक्ति के आँखों से आँसू छलक उठा। सुबह करीब आठ बजे शव यात्रा शुरू हुई, जो पूर्वी फाटक ग्रीन होटल होते हुए मुनीलाल शमशान घाट पहुँचा। अंतिम यात्रा में शहरवासियों की भीड़ उमड़ पड़ी। देवघर में खुलेगा संताल परगना का पहला सीएनजी स्टेशन। आने वाला वक्त प्रदूषण मुक्त वातावरण की मांग है। विकास की दौड़ में देवघर तेजी से चल रहा है। यहाँ एक एक कर सारी सुविधाएँ बहाल हो रही है जो एक बड़े शहर में होती है। बता दें, केंद्र सरकार की ओर से एक और योजना देवघर में नवंबर महीने में धरातल पर उतरने वाली है। माना जा रहा है कि सब कुछ ठीक ठाक रहा तो देवघर में सीएनजी स्टेशन जल्द खुलेगा। देवघर एयरपोर्ट रोड में भरद्वाज सर्विस स्टेशन में यह सीएनजी स्टेशन खुलने वाला है। तकरीबन दो करोड़ का यह प्रोजेक्ट है। आईओसीएल बना रही है। इसमें विशेष उपकरण लगाए जाते हैं जिसमें सीएनजी का भंडारण होता है।
Ranchi के मुड़मा में दो सौ छप्पन घरों वाली बनेगी नई कुष्ठ कॉलोनी। Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार ने Ranchi के मुड़मा में दो सौ छप्पन आवास वाले कुष्ठ कॉलोनी बनाने पर सहमति प्रदान कर दी है। कैबिनेट से मिली सहमति के अनुसार 33 करोड़ रुपए की लागत से कुष्ठ कॉलोनी का निर्माण होगा। कुष्ठ परिवार से जुड़े लोगों ने वर्षों पुरानी इस मांग को हेमंत सोरेन सरकार के द्वारा पूरे किए जाने पर आभार व्यक्त किया है, पर कोई भी मुड़मा जाने को तैयार नहीं दिख रहा। Ranchi का वर्षों पुराना कुष्ठ परिवार की बस्ती धुरवा के योगदा सत्संग मठ के पास स्थित है। इस बस्ती का इतिहास 50 साल से भी ज़्यादा पुराना है। मिट्टी के घर वाली इस बस्ती के करीब 200 कुष्ठ परिवार के लोग जैसे तैसे गुजर बसर कर रहे हैं। कई बार पक्का मकान को लेकर सरकारी सर्वे का काम भी हो चुका है। पुलिस बहाली के लिए आदिवासी युवाओं की काउंसलिंग। वर्ष 2023 में होने वाली एसएससी कांस्टेबल जीडी की भर्ती को लेकर आदिवासी युवाओं के लिए कैरियर काउंसलिंग की गई। आयोजन शुक्रवार को प्रयास हमारा के द्वारा डिबडी स्थित मैरिज हॉल में हुआ, जिसमें ex CRPF tribal welfare association की भी भागीदारी रही। इसमें 450 आदिवासी युवाओं ने हिस्सा लिया। वरीय पुलिस अधीक्षकों ने बताया है कि BSF, CRPF, ITBP, CISF, SSB, Assam rifle सहित अन्य की होने वाली जीडी भर्ती परीक्षा की तैयारी कैसे करें, शारीरिक, लिखित और मेडिकल परीक्षा के मापदंडों से अवगत कराया गया। दुर्गा पूजा के मद्देनजर रिम्स में डॉक्टरों की छुट्टी रद्द। दुर्गा पूजा के मद्देनजर रिम्स के डॉक्टरों की छुट्टी रद्द कर दी गई है। इस संबंध में शुक्रवार को रिम्स के पीआरओ डॉक्टर राजीव रंजन ने बताया है कि त्यौहार में दुर्घटना के मामले बढ़ जाते हैं, मरीजों के इलाज में परेशानी न हो, इसी सोच के साथ ऐसी व्यवस्था की गई है। 2025 तक अमेरिका की आबादी से अधिक लोग भारत में ई कॉमर्स से करेंगे शॉपिंग। टेक्नोलॉजी व कास्टलिंग ने लोगों की लाइफ स्टाइल को खासा प्रभावित किया है। अब पहले की तुलना में चीज़ें आसान हो गई है, एक क्लिक पर खरीदारी हो रही है। बता दें 2020 के आंकड़े के अनुसार भारत में फिलहाल ई कॉमर्स के यूजर कुल 150 मिलियन हैं, जबकि 2025 तक बढ़कर इसमें 350 मिलियन तक होने के आसार हैं, जो अमेरिका की आबादी से भी अधिक होगी। यह बात एक्सएलआरआई में आयोजित एक लेक्चर सेक्शन के दौरान उभरकर सामने आई है। फिल्म गॉडफादर में Jharkhand के बिमल कश्यप के गीतों की धूम। Big star cast Bollywood film Godfather के गाने इन दिनों यूट्यूब पर धूम मचा रहे हैं। फिल्म का गीत थार मार थक्कर मार है, इसे श्रेया घोषाल ने गाया है। इस गीत को 11 मिलियन से अधिक व्यूज मिले हैं। बता दें इस फिल्म में चिरंजीवी का नया गाना देखो देखो सारे गामा म्यूजिक यूट्यूब चैनल पर हाल ही में अपलोड किया गया। गाने में मेगा स्टार चिरंजीवी के एक्शन सीन हैं। देखो देखो गाने को रितेश जी राव और साई चरण ने गाया है। इस फिल्म के सारे गाने के बोल Jharkhand के देवघर के बिमल कश्यप ने लिखे हैं। ये फिल्म 5 अक्टूबर 2022 को सिनेमाघरों में रिलीज होगी।
महिलाओं को पशुधन विकास योजना में 90 प्रतिशत अनुदान। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आदेश के बाद ग्रामीण गरीब आबादी को मुख्यमंत्री पशुधन योजना का लाभ पहुंचाया जा रहा है। गव्य विकास निदेशालय द्वारा संचालित उपयोजना के तहत लाभुकों को मिलने वाले अनुदान में संशोधन कर पशुपालन को बढ़ावा दिया जा रहा है। अब आपदा, अगलगी, सड़क दुर्घटना से प्रभावित परिवार की महिला, परित्यक्त और दिव्यांग महिलाओं को नब्बे प्रतिशत अनुदान पर दो दुधारू गाय या भैंस दिया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.